Hi everyone and welcome to Apna College. और आज हम बात करने वाले हैं जॉइंट एडमिशन काउंसलिंग यानी JAC के बारे में। हम सबने जेईई मेंस दे दिया है, हमारी कुछ कुछ रैंक आ गई है, अब हमें जाकर एडमिशन लेना है दिल्ली के गवर्नमेंट कॉलेजेस के अंदर। अब इसमें सबसे ऊपर तो आता है हमारा IIIT Delhi, लेकिन उसके बाद दिल्ली के चार सबसे टॉप कॉलेजेस प्लेसमेंट वाइज हैं हमारे NSIT, DTU, IIIT Delhi and IGDTUW। तो इन चारों कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए हमें एक jac counseling के थ्रू जाना पड़ता है। इसका प्रोसेस रहता है कि हमारी जो वेबसाइट है जॉइंट एडमिशन काउंसलिंग की, उसके ऊपर हमें बीटेक या बी आर्किटेक्चर में रजिस्टर करना पड़ता है। सबसे पहले नए कैंडिडेट की तरह रजिस्टर करें, अपनी इंफॉर्मेशन ऐड करें एंड उसके बाद सारे कॉलेजेस की सारी ब्रांचेस की हमारे पास लिस्ट आ जाती है और अपनी चॉइस के हिसाब से हम लिस्ट में ऊपर नीचे चीजें ऐड कर सकते हैं और जो भी हमारी रैंक होगी उसके बाद हमें उस कॉलेज में उस ब्रांच के अंदर एक सीट अलॉट हो रही होगी। अब इस साल JAC के अंदर एक और कॉलेज आया है which is DSEU, Delhi skill and entrepreneurship university. अब इसके जो प्लेसमेंट के स्टैट्स हैं या फिर इसकी क्लोजिंग रैंक के स्टैट्स हैं वो हमने इस वीडियो में कंसिडर नहीं किए। इस कॉलेज को हम एंड में डिस्कस कर रहे होंगे, पहले डिस्कस करेंगे मेन चार कॉलेजेस को जिनके बारे में काफी सालों से हमें पता है, काफी सालों से काउंसलिंग चलती आ रही है। अब वीडियो के अंदर हमने एक पूरी की पूरी शीट आपको बनाकर दे दी है एंड उसके अंदर हमने कलर कोऑर्डिनेट किया है चीजों को। हमारे पास जो भी ब्लू कलर में ब्रांचेस लिखी हुई हैं वो है NSIT के मेन कैंपस की, जो लाइट ब्लू में लिखी हुई है वो सारी हैं NSIT के ईस्ट और वेस्ट कैंपस की। अब ये ईस्ट और वेस्ट नए नए कॉलेजेस खुले हैं जो NSUT के अंदर आए हैं, यानी Netaji Subhash university of technology के अंडर आए हैं। ये सात साढ़े सात एकड़ के दो कैंपसेस हैं जो अभी कुछ सालों पहले ही ऐड हुए थे NSUT में और इनके प्लेसमेंट का सीजन अभी तक आया नहीं है, लेकिन इनको प्लेसमेंट के लिए NSIT के मेन कैंपस आना पड़ेगा और वहां आकर इनको अपने फोर्थ ईयर में प्लेसमेंट्स के लिए बैठना पड़ेगा। तो प्लेसमेंट की जो अपॉर्चुनिटी है वो ऑलमोस्ट कंपेरेबल टू NSUT का मेन कैंपस होने वाली है। पर यहाँ पर अभी भी जो सीनियर्स हैं वो पुराने वाले बैचेस के हैं, जो एटमॉस्फेयर है वो वहीं का है। तो एक चीज हमें कंसिडर करनी पड़ेगी कि शुरू के एटलीस्ट तीन साल पूरे के पूरे हमें वहीं के कैंपस में बिताने पड़ेंगे, सिर्फ फोर्थ ईयर में प्लेसमेंट में बैठने के लिए हम यहाँ आ रहे होंगे। तो अगर उन तीन सालों में हमने अच्छे से कोडिंग वोडिंग कर ली है या बाकी चीजों में अच्छे से पढ़ाई कर ली है तो फिर हमारे प्लेसमेंट में अच्छे खासे चांसेस होंगे। लेकिन अगर वहां पर इतना अच्छा कल्चर नहीं बन पाया, इतनी अच्छी हमने स्किल्स जो है वो नहीं सीखी, तो फिर प्लेसमेंट के चांसेस थोड़े से कम अच्छे होंगे। तीसरा जो कलर है वो है ग्रीन कलर जो कि DTU को दिया है, फिर yellow is IIIT Delhi, pink दिया है IGDTUW को एंड लास्ट में हमने कंसिडर किया है DSEU को। अब शुरुआत करें तो ऊपर हर साल की तरह आई हैं हमारी कंप्यूटर बेस्ड ब्रांचेस। अब इसमें सबसे पहली चीज जो हम नोटिस कर रहे होंगे वो ये होगी कि IIIT Delhi के अंदर CSI की क्लोजिंग रैंक लास्ट ईयर गई थी 3896।
लेकिन IIIT Delhi की CSAI की सबसे कम क्लोजिंग रैंक गई थी, फिर भी उसको नीचे रखने का एक रीजन है। एंड इस वीडियो के अंदर हमने किस तरीके से चीजों को कंसिडर किया है, पहली प्रायोरिटी दी है प्लेसमेंट्स को प्लस लास्ट ईयर की क्लोजिंग रैंक को, क्योंकि जिस भी ब्रांच में ऑब्वियसली अगर बेटर रैंक वाले बच्चे होंगे तो कॉलेज उस ब्रांच को ज्यादा कंसिडर करेगा प्लेसमेंट्स के लिए। दूसरी चीज जो कंसिडर की है वो है कि कैंपस लाइफ कैसी है, कैंपस कहाँ पर सिचुएटेड है, कितना बड़ा है, क्या अलग अलग अपॉर्चुनिटी है, अकेडमिक लोड कितना है वहां पर, अटेंडेंस के रूल्स कितने स्ट्रिक्ट हैं। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मास्टर्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर किसी और चीज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो कॉलेज की पढ़ाई करने के बाद आपको कितना टाइम मिलने वाला है, इस चीज को दी है सेकंड प्रायोरिटी। तो इन सारी चीजों को देखकर हमने पूरी की पूरी लिस्ट बनाई है, तो कोई भी चीज स्किप नहीं करनी है, पूरी की पूरी वीडियो देखनी है, क्योंकि कुछ भी स्किप किया तो काफी कंफ्यूजन रह सकता है कि कौन सी ब्रांच ऊपर क्यों रखी गई और कौन सी ब्रांच नीचे क्यों रखी गई। तो सबसे पहले हमने लिया है NSIT की CSAI, NSIT की CSE और NSIT की CSDS को। अब एक जनरल चीज सबसे पहले कि चाहे आप NSUT की कंप्यूटर साइंस में चले जाएं, चाहे आप DTU की कंप्यूटर साइंस में चले जाएं या चाहे आप IIIT Delhi की कंप्यूटर साइंस में चले जाएं, आपके पास प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी होंगी। वो बस बाद में जाकर डिपेंड करेगा कि वहां जाकर आप कितना अपनी कोडिंग स्किल्स पर काम करते हैं या फिर कितना अगर आप नॉन टेक में भी जा रहे हैं तो वहां पर काम करते हैं। अब अगर लिस्ट की हम बात करें तो इसके अंदर अगर IIIT Delhi की CSAI में देखें कि कम क्लोजिंग रैंक गई है पर NSIT की 4000 गई है, फिर भी NSIT का CSAI ऊपर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर NSIT में भरी है 132 सीट्स, जबकि IIIT Delhi में भरी हैं सिर्फ 64 सीट्स। तो 64 में ही वो 3800 तक क्लोजिंग रैंक चली गई है। एक और बात क्लोजिंग रैंक्स के बारे में, ये काउंसलिंग के लास्ट राउंड की क्लोजिंग रैंक है, ये स्पॉट राउंड की नहीं है। अब काउंसलिंग के डिफरेंट डिफरेंट राउंड्स होते हैं, जितनी सीट्स बच जाती हैं वो अगले राउंड में अलॉट होती हैं, लेकिन एंड में एक स्पॉट राउंड होता है जिसमें काफी सारी सीट्स अलॉट होती हैं और उस स्पॉट राउंड में कभी कभी जो लास्ट रैंक होती है वो काफी हाई चली जाती है। तो कभी भी लास्ट ईयर के जो स्टैट्स हैं वो कंप्लीटली कॉपी नहीं होंगे, लेकिन मोटा मोटी वैसा ही पैटर्न रहेगा हमेशा एडमिशंस का। अब शीट के अंदर हमने लास्ट ईयर की क्लोजिंग रैंक दे दी है और इस साल कितनी सीट्स हैं उस ब्रांच के अंदर वो हमने लिख दिए हैं। ये seats almost comparable to last year है, बस थोड़ी सी बड़ी होंगी, तो इन्हीं को हम क्लोजिंग रैंक के अगेंस्ट रखकर देख सकते हैं। पहली चीज जो हम नोटिस करेंगे इस शीट के अंदर वो ये है कि लास्ट ईयर NSUT की CSAI की क्लोजिंग रैंक थी 4000, जबकि IIIT Delhi CSAI की क्लोजिंग रैंक थी 3800, फिर भी NSUT को ऊपर रखा गया है। और DTU COE की अगर बात करें तो उनकी क्लोजिंग रैंक थी 11000, फिर भी DTU COE को ऊपर रखा गया है। तो इसका रीजन ये है कि DTU और NSIT की जो कॉलेज लाइफ है वो बेटर है as compare to IIIT Delhi की कॉलेज लाइफ। अब IIIT Delhi में अगर आप सिर्फ अकेडमिकली बहुत अच्छा करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। अकेडमिकली बात करें तो IIIT Delhi का CSAI is better than NSUT का CSAI। सिर्फ अकेडमिकली प्रोफेसर्स बहुत अच्छे हैं, अपॉर्चुनिटीज बहुत अच्छी हैं, लेकिन वहां पर अकेडमिक लोड इतना ज्यादा होता है कि अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा करना है, मान लीजिए गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, तो उसके लिए आपको टाइम नहीं मिल रहा होगा, तो वहां पर असाइनमेंट थोड़े से ज्यादा हो जाते हैं, वर्कलोड थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, तो हमारी कॉलेज लाइफ की क्वालिटी थोड़ी सी कम रहती है। ऊपर से तीनों में जो सबसे छोटा कैंपस है वो है IIIT Delhi का, इसीलिए यहाँ पर NSUT की कंप्यूटर साइंस को सबसे ऊपर रखा गया है, क्योंकि DTU के कंपैरिजन में भी वहां पर कम स्टूडेंट्स हैं और क्लोजिंग रैंक भी कम है। इसीलिए सबसे पहले आया है हमारा NSUT का CSAI, उसके बाद आया है NSUT का CSE। अब NSIT की CSAI जो ब्रांच है इसका अभी तक एक भी प्लेसमेंट सीजन नहीं निकला है, लेकिन एक्सपेक्टेशन ये है कि अगर रैंक्स कम गई हैं, कंप्यूटर साइंस की ब्रांच है, ऊपर से AI पढ़ाया जा रहा है, तो प्लेसमेंट स्टैट्स बेटर रहेंगे। और ऊपर से जो टॉप रैंकर्स हैं उन्होंने भी CSAI को चूज किया है ऑलमोस्ट सारे के सारे कॉलेजेस में। अब इसके बाद आता है NSUT का CSE and उसके बाद NSUT का CSDS। क्लोजिंग रैंक के हिसाब से भी यही ऑर्डर होना चाहिए। उसके बाद आई है DTU की कंप्यूटर साइंस, उसके बाद NSUT का IT, फिर DTU का IT, एंड इसके बाद हमने लिया है IIIT का CSAI और IIIT का CSE। तो कुछ इस तरीके से डिवीजन रहा है कंप्यूटर साइंस और IT के अंदर। अब एक और चीज, अगर फीस की बात करें तो IIIT Delhi की जो फीस है वो NSUT और DTU की फीस से ऑलमोस्ट डबल है। और आप हॉस्टल लेना चाहते हैं तो उस केस में DTU के अंदर इनसाइड दिल्ली वाले स्टूडेंट्स को हॉस्टल नहीं मिलता। तो एक चीज हमें ध्यान में रखनी है, अगर हम हॉस्टल लेना चाहते हैं तो फिर अगर वो हमारी टॉप प्रायोरिटी है तो हम देख लें कि कौन से कॉलेज में जाना है, और फीस अगर टॉप प्रायोरिटी है तो भी देख लें कि कौन से कॉलेज में जाना है। बाकी अगर आप इन तीनों कॉलेज में से किसी का भी COE IT ले लेंगे तो फिर प्लेसमेंट आपके लिए अच्छी ही होने वाली है, उसमें ज्यादा डिफरेंसेस नहीं होने वाले पैकेजेस में। उसके बाद हमने डाला है NSUT का IT with network security, फिर डाला है DTU का सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, फिर आया है IIIT Delhi का CSAM और CSD। अब IIIT Delhi का जो कंप्यूटिंग एंड मैथमेटिक्स है और कंप्यूटर साइंस एंड डिजाइन है और NSUT का मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग और DTU का मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग, ये चार जो ब्रांचेस हैं इन कॉलेजेस के अंदर ये ऑलमोस्ट कंपेरेबल हैं। इन चारों ब्रांचेस के स्टूडेंट्स को प्लेसमेंट में बैठने दिया जाता है। तो अगर आपके पास सिर्फ इन चारों में चॉइस है तो फिर ऑलमोस्ट आप कुछ भी ले सकते हैं। उसमें फिर आपको टॉप प्रायोरिटी देनी है कि किस तरह की कॉलेज लाइफ आपको चाहिए, किस तरह की अपॉर्चुनिटीज आप लेना चाहते हैं। अगर आपको आगे रिसर्च में जाना है तो फिर IIIT Delhi आप कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि वहां का रिसर्च एटमॉस्फेयर भी बहुत अच्छा है, क्योंकि प्रोफेसर्स बहुत ज्यादा अच्छे हैं। लेकिन अगर आपको दूसरी चीजों में जाना है तो फिर आप बाकी DTU या NSIT को टॉप प्रायोरिटी दें।
तो इन चारों में अगर आप किसी को भी ऊपर या किसी को भी नीचे रख देंगे तो ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला कॉलेज लाइफ में। अब इन चारों में से अगर आप किसी को भी ऊपर या किसी को भी नीचे रख देंगे तो प्लेसमेंट वाइज ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। कॉलेज आपको जिस तरह की कॉलेज लाइफ चाहिए उसके हिसाब से चूज कर सकते हैं। इसके बाद आती है NSUT की EIOT और NSUT की CSDA। अब ये जो CSDA branch है ये नए कैंपस में खुली है और EIOT main campus में खुली है। ऑल्दो EIOT का अभी तक प्लेसमेंट सीजन नहीं आया है, लेकिन क्योंकि इसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स आ गया है, कंप्यूटर से रिलेटेड थोड़े से और सब्जेक्ट्स आ गए हैं, तो एक्सपेक्टेशन यह है कि ECE से बेटर इसको समझा जाएगा। इसकी कट ऑफ भी ऊपर गई है, तो फिर प्लेसमेंट वाइज अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी मिलेंगी। CSD क्योंकि कंप्यूटर साइंस की ब्रांच है लेकिन नए कैंपस में है, इसीलिए नीचे आई है और इसकी क्लोजिंग रैंक भी कम है। उसके बाद आती है हमारी IGDTUW की कंप्यूटर साइंस एंड AI और CSE। अब इसके ऊपर आपको जितनी भी ब्रांचेस मिल रही हैं, अगर IGDTUW आपकी चॉइस में है तो फिर पहले आप उनको भरिए, उसके बाद आप IGDTUW को भरिए। IGDTUW की क्लोजिंग रैंक भले ही 28,000 और 39,000 गई हो, लेकिन वो इसलिए गई है क्योंकि सिर्फ विमेन कैंडिडेट्स के लिए भरी गई हैं सीट्स और उनकी रैंक्स जो हैं उस हिसाब से सीट्स भरी हैं, इसीलिए क्लोजिंग रैंक जो है ज़्यादा है। लेकिन अपॉर्चुनिटीज वाइज जो लास्ट ईयर के स्टैट्स हैं प्लेसमेंट्स के, इंटर्नशिप्स के, वो बहुत अच्छे हैं IGDTUW के अंदर भी। तो अगर इनमें से कोई ब्रांच हमें नहीं मिल रही तो उसके बाद डेफिनेटली हमें IGDTUW की कंप्यूटर साइंस को कंसिडर करना चाहिए, तो उसमें काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। मेजर जो सारी कंपनीज हैं, चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो गई हो, गूगल हो गई हो, लिंक्डइन हो गई हो, गोल्डमैन सैक्स हो गई हो, ये सारी कंपनीज कैंपस को विजिट करती हैं और अच्छे प्लेसमेंट स्टार्ट गए हैं। इसके बाद आती है NSUT की EC, DTU की EC और IIIT Delhi की EC। अब प्लेसमेंट वाइज तीनों ही ब्रांचेस को प्लेसमेंट्स में बैठने दिया जाता है, लेकिन IIIT की EC को सबसे नीचे हमने तीनों में इसलिए रखा है क्योंकि वहां पर पढ़ाई बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है एंड जनरली बीटेक के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको EC, electronics, electrical ऐसे सब्जेक्ट्स की जो पढ़ाई होती है वो थोड़ी सी मुश्किल लगती है मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स को। तो quality of college life wise IIIT Delhi को नीचे दिया है, NSUT को ऊपर दिया है और DTU की ECE को उससे ऊपर दिया है। उसके बाद आती है NSUT के नए कैंपस की CIOT, जिसकी लास्ट ईयर क्लोजिंग रैंक गई थी 36,000। फिर आती है IGDTUW की IT, जिसकी क्लोजिंग रैंक गई है 50,000 तक। लेकिन अगर इसको भी आप ऊपर रखना चाहें, क्योंकि कैंपस लाइफ IGDTUW में अगर आप अगर आप कोएड कॉलेज नहीं जाना चाहते, if you are fine with an only girls engineering college, तो फिर सिर्फ प्लेसमेंट्स को ही देखें तो आप IGDTU IT को ऊपर रख सकते हैं, इसे NSUT CIOT को आप नीचे रख सकते हैं अगर कैंपस लाइफ कंसिडर करें तो कि कितना बड़ा कैंपस है या किस तरह की अपॉर्चुनिटीज होंगी। इसके बाद आती है हमारी NSUT की ई कैम्प, उसके बाद IIIT Delhi की computer science with social science और कंप्यूटर साइंस विद बायोलॉजी।
अब इन दोनों ब्रांचेस को जिनकी क्लोजिंग रैंक भी कम है, हमने इन ब्रांचेस के नीचे दो रीजंस की वजह से रखा है। पहला रीजन ऑब्वियस है क्योंकि IIIT Delhi की पढ़ाई थोड़ी मुश्किल है। दूसरा रीजन ये है कि ये जो दोनों ब्रांचेस हैं, भले ही कंप्यूटर साइंस नाम में आता हो, लेकिन काफ़ी सारी कंपनीज हैं जो सोशल साइंस या बायोलॉजी जब आता है तो उसको बायोटेक की तरह ट्रीट करती हैं, तो उसमें आर्ट्स वाले सब्जेक्ट्स, ह्यूमैनिटीज वाले सब्जेक्ट्स थोड़े ज़्यादा होते हैं। जो टॉप कंपनीज आ रही होती हैं वो चाहती हैं कि टॉप ब्रांचेस का वो टेस्ट लें अपनी प्लेसमेंट्स के लिए, तो फिर इन दोनों ब्रांचेस को थोड़ा सा कम वो है कंसिडर करती हैं प्लेसमेंट्स के लिए, इसीलिए इन दोनों को थोड़ा सा नीचे रखा गया है। लेकिन फिर भी क्योंकि नाम में कंप्यूटर साइंस है, क्योंकि सिलेबस में कोर कंप्यूटर साइंस के सब्जेक्ट्स आप पढ़ रहे होते हैं, इसीलिए फायदे बहुत सारे हैं। अगर आपको ऑफ कैंपस भी अप्लाई करना होगा तो एक एलिजिबल कंप्यूटर साइंस की चार ईयर की आप डिग्री कर रहे होंगे। उसके बाद हमारे पास आती है NSUT की इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और NSUT की इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग। अब जितनी भी कंपनीज इलेक्ट्रॉनिक्स को बैठने देती हैं वो सारी इलेक्ट्रिकल को भी बैठने देती हैं, और इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग एक ऐसी ब्रांच है जिसमें कुछ कुछ कंप्यूटर साइंस के सब्जेक्ट्स हैं, तो उनको भी प्रेफरेंस देती हैं हमारी सारी टेक कंपनीज। अब इलेक्ट्रिकल जो ब्रांच है उसके अंदर सब्जेक्ट्स जो हैं थोड़े से मुश्किल होने वाले हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल इनमें थोड़े से मुश्किल सब्जेक्ट रहते हैं जो जनरली स्टूडेंट्स को मुश्किल लगते हैं, और आईसी इतना मुश्किल नहीं लगता। तो अगर अकेडमिकली आप एक ईजियर सब्जेक्ट चूज करना चाहते हैं जिसमें आपको टेक प्लेसमेंट में भी काफ़ी सारी कंपनीज बैठने दें, तो उस केस में आप आईसी को ऊपर रख सकते हैं डबल ई से, तो वो आपकी पर्सनल कॉल रहेगी। उसके बाद आती है DTU की इलेक्ट्रिकल और फिर आती है DTU की मैकेनिकल। अब DTU की मैकेनिकल अगर आपको कोर में प्लेसमेंट लेनी है तो फिर काफ़ी अच्छी ब्रांच है। कोर का क्या मतलब है, जो भी प्लेसमेंट होती है कॉलेजेस के अंदर तीन तरीके की प्लेसमेंट होती हैं, या तो वो टेक प्लेसमेंट होती है कोडिंग करने के बाद, या वो नॉन टेक प्लेसमेंट्स होती हैं जैसे कंसल्टिंग जॉब्स हो गई, या फिर होती हैं हमारे कोर जॉब्स, जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक्स कर रहे हैं तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स की कंपनी में जाएंगे, सेमीकंडक्टर वगैरह जो कंस्ट्रक्ट करती हैं, बनाती हैं। आप मैकेनिकल कर रहे हैं तो फिर कार मैन्युफैक्चरर वगैरह, ऐसी आप कंपनीज में जॉब ले रहे होंगे कोर मैकेनिकल की। तो कोर जॉब्स जो हैं मैकेनिकल के अंदर वो DTU मैकेनिकल काफ़ी अच्छा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कोर जॉब्स होते हैं उनके काफ़ी सारे जॉब्स के जो पैकेजेस होते हैं वो कम होते हैं as compare to tech jobs. इसीलिए प्लेसमेंट वाइज प्लेसमेंट अच्छी है DTU मैकेनिकल की सारी ब्रांचेस की, लेकिन उनके पैकेजेस, एवरेज पैकेज जो जाता है वो कम रहता है, क्योंकि ओवरऑल जो कोर में पैकेजेस होते हैं वो कम रहते हैं। इसीलिए DTU मैकेनिकल को नीचे रखा गया है, DTU इलेक्ट्रिकल को ऊपर रखा गया है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल को टेक कंपनीज बैठने देती हैं। यूजुअली कॉलेजेस के अंदर मैकेनिकल ब्रांचेस को ज्यादा टेक कंपनीज प्रेफर नहीं करती प्लेसमेंट्स के लिए। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है जब भी आप ऑन कैंपस प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं। उसके बाद आता है हमारा IGDTU का ECEAI और IGDTU का EC। अब ये electronics and communication engineering with artificial intelligence इस साल एक नई ब्रांच आई है, और क्योंकि इसमें कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट आ गया है इसीलिए इसको लास्ट ईयर वाली EC से हमने ऊपर रखा है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन है कि इसके पैकेजेस बेटर होंगे क्योंकि इसमें कंप्यूटर साइंस की प्रेफरेंस ज्यादा होनी चाहिए। उसके बाद आया है हमारा EC।
फिर लिस्ट में है DTU का मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन, NSUT का मैकेनिकल इंजीनियरिंग, DTU का सिविल इंजीनियरिंग एंड उसके बाद NSUT की एमपीए। उसके बाद जितनी भी ब्रांचेस अरेंज की गई हैं वो सारी अरेंज की गई हैं on the basis of their closing rank. तो क्लोजिंग रैंक के बेसिस पर अरेंज की हैं सारी की सारी। अब बाकी की जो ब्रांचेस हैं उनमें समझने वाली चीज़ ये है कि most of the tech companies जो आ रही होंगी वो इन ब्रांचेस को ऑन कैंपस प्लेसमेंट के लिए प्रेफरेंस नहीं देंगी। प्रेफरेंस के लिए आती हैं सिर्फ ऊपर की तीन चार ब्रांचेस जिनके अंदर अपनी कंप्यूटर साइंस वाली आ जाती हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली आ जाती है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाली आ जाती है, इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग जैसी ब्रांचेस आती हैं। उसके बाद वाली जो ब्रांचेस होती हैं मैकेनिकल तो मोस्टली कोर के लिए कंसिडर किया जाता है एंड ये ब्रांचेस कंसिडर की जाती हैं नॉन टेक कंपनीज यानी कंसल्टिंग जॉब्स के लिए, साथ के साथ कोर में भी बहुत सारी कंपनीज आती हैं। तो इसीलिए यहाँ पर हमने क्लोजिंग रैंक के बेसिस पर अरेंज किया है कि जिसकी भी बेटर क्लोजिंग रैंक है आप उसको ले लीजिए, क्योंकि उसमें ज़्यादा जो टॉप रैंकर बच्चे होंगे वो जा रहे होंगे। तो इस तरीके से बाकी सारी ब्रांचेस को अरेंज कर दिया है। एंड लास्ट में हमारे पास आई है IGDTUW की मैकेनिकल, क्योंकि उसकी क्लोजिंग रैंक सबसे हाईएस्ट थी विच वाज 9,64,000। इसके बाद हमने DSEU की ब्रांचेस को अरेंज किया गया है। अब इन ब्रांचेस को यूजुअल पैटर्न के हिसाब से अरेंज किया है कि सबसे ऊपर आनी चाहिए कंप्यूटर साइंस, फिर आती है हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स की प्लेसमेंट, फिर मैकेनिकल की एंड फिर बाकी ब्रांचेस की। अब अगर हम लिस्ट में इन सारी ब्रांचेस तक पहुंच गए हैं तो अब शायद टाइम आ गया है कि हम प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर भी देख लें कि क्या वहां पर हमें कंप्यूटर साइंस जैसी ब्रांचेस मिल रही हैं नहीं। तो ये और वो काफ़ी कंपेरेबल है, आप उन तक जाना भी कंसिडर कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने सारी की सारी जो है लिस्ट डिस्कस कर ली है। इस पूरी की पूरी लिस्ट को काफ़ी सारे स्टूडेंट्स और टीचर्स के एक्सपीरियंस के बेसिस पर बनाया गया है। मैं खुद NSIT से हूँ, माइक्रोसॉफ्ट में काम किया है, साथ के साथ अमन सर भी NSIT से हैं, उसके अलावा NSIT के और हमारे जो टीम मेंबर्स हैं या फिर DTU, IGDTUW और IIIT Delhi से भी जो टीम मेंबर्स हैं उन सब के साथ कंसल्ट करके इस पूरी की पूरी लिस्ट को बनाया गया है। एंड हम नए नए कॉलेज के अंदर जा रहे हैं तो आई होप ये लिस्ट हमें हेल्प कर रही होगी ये डिसाइड करने में कि प्रायोरिटी वाइज कौन सी ब्रांच को हमें ऊपर रखना है, कौन सी ब्रांच को नीचे रखना है। आज के लिए इतना ही। All the best for your counselling season. मिलते हैं next time. Till then keep learning and keep exploring. क्योंकि अगर NSIT DTU का स्टूडेंट दो <laughs>